उर्जा मंत्री अनिल शर्मा ने परदेश में हाइडल पावर प्रोजेक्ट के क्षेतर में अधिक काम करने की बात कही है। अनिल शर्मा ने परदेश में हाइडल पावर प्रोजेक्ट के क्षेतर में आगे बढ़े और आज उस सपने को सकार करने का समय आया है। तो मेगावर्ट हम अभी जनेर्ट कर सके हैं। और यह वर्ष हम इसमें प्रयास करना हैं लगबक 84% बिजली जो हम परदेश के अंदर कंजीम करते हैं। वो हाइडल प्रोजेक्ट से आती हैं। और मेरा प्रयास रहेगा कि इस शेतर में पंड़ सुख्राम जी का सपना रहा। कि हाइडल पावर सेक्टर में हम आगे बढ़ें। इसमें मेरा प्रयास रहेगा कि मैं जादे से जादे काम करूँ। अनिल शर्मा ने मंडी शहर में जारी विकास कारियों की जान करी दी। उन्होंने बताया कि विक्टोरिया पुल के साथ बन रहे नए पुल के निर्मान पर अभी तक 11 क्रोड की राशी खर्च चुकी है। और इसके लिए 5 क्रोड की अतरिक राशी की जरूरत पड़ी है। पर तो लगबग 11 क्रोड का काम हो चुका है और 5 क्रोड रपे की और मांग की कली मैंने मुख्यमंती से कहा कि ये पुल का काम रुक न जाए लगबग 5 क्रोड रपे और इसमें दिया जाए और उसी वक्त उन्होंने सेक्टि फाइनेस को आदेश दिये है कि जल्द से जल्द पैसा जो है देकर इसको काम को और रखता दी जाए इस दोरान स्कूली बच्चों ने रंगा-रंग सांस्कृतिक कारेकरम पेश किये अनिल शर्मा ने अपनी एच्चिक निदी से स्कूल को 11,000 रुपे देने का भी ऐलान किया